कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं मयूरी श्रीवास्तव। स्वागत है आपका प्राइम टीवी के खास कार्यक्रम शख्सियत में, जिसमें आज हमारे साथ Shield Defence Academy के संस्थापक डॉक्टर शिवम शुक्ला हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका प्राइम टीवी।
बहुत बहुत धन्यवाद।
सबसे पहले आप अपने बारे में हमारे दर्शकों को बताएं।
बिल्कुल। जय हिंद ऑल ऑफ यू। मेरा नाम शिवम शुक्ला है एंड मैं founder director Shield Defence Academy हूँ। एंड बेसिकली ये Shield Defence Academy मैंने 2015 में स्टार्ट की थी और आज लगभग ये सात साल हम पूरे कर चुके हैं। और विगत सात सालों में हमने अभी तक लगभग सैकड़ों युवाओं को भारतीय फ़ौज का अभिन्न अंग बनाने में हम सफल रहे हैं। जी
आप अपनी एकेडमी के बारे में कुछ बता दें।
हाँ। मैम, मैं यही सभी को बताना चाहूँगा कि ये Shield Defence Academy, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि 2015 में मैंने इसे इस्टेब्लिश किया था एंड 2015 में सबसे पहले मैंने इसे उत्तर प्रदेश, हमारी राजधानी लखनऊ में मैंने इसे इंदिरा नगर में मैंने स्टार्ट किया एंड एक महज एक छोटे से कमरे से मैंने ये एकेडमी स्टार्ट की थी। और लाइक जब मैंने ये एकेडमी स्टार्ट की थी तो एज मेरी कोई बहुत ज़्यादा नहीं थी और आज भी कोई बहुत ज़्यादा एज नहीं है। एंड 2015 में जब मैंने इसे स्टार्ट किया तब से लेकर आज तक हमारी अभी तक दो ब्रांचेस हैं। एक है इंदिरा नगर में हमारा हेड ऑफिस है एंड जो कि लेखराज मार्केट मेट्रो स्टेशन के जस्ट बगल में है, और दूसरा हमारी जो ब्रांच है दूसरी वो है आलमबाग में, जो कि सिंगार नगर मेट्रो स्टेशन के जस्ट नीचे है। सो बेसिकली 2015 से लेकर अभी 2020 एंड तक हम लोगों ने सैकड़ों युवाओं को भारतीय फ़ौज में लाइक उन्हें क्लास वन अधिकारी के तौर पर एंड सैनिक के तौर पर अभी तक हम उन्हें भर्ती करा पाए हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि Shield Defence Academy भारतीय युवाओं के सपनों को साकार करने में हमेशा साकार रही है और यहाँ से भारत देश के लगभग 15 से ज़्यादा राज्यों से यहाँ पर बच्चे आकर यहाँ पर शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, अपने सपनों को साकार कर रहे हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि हमने अभी तक टॉप 50 एआईआर में अगर हम बात करें, जैसे कि फ़ौज में क्लास वन अधिकारी के लिए बहुत सारे एग्जाम्स होते हैं, लाइक सबसे पहले अगर हम बात करें ट्वेल्थ अपीयरिंग से ही स्टार्ट हो जाता है NDA. So basically Shield Defence Academy भारतीय फ़ौज में army, navy and air force में क्लास वन अधिकारी या फिर सैनिक के तौर पर बच्चों को भर्ती कराने के लिए हम उन्हें ट्रेनिंग देते हैं।
एंड इसके लिए NDA, CDS, SSB interview, AFCAT, Air Force common admission test and INET, Indian naval entrance test and साथ ही साथ air force X and Y group, navy SSR and double A जो कि अब अग्निवीर के uh, उसमें आ चुका है। सो, इसके लिए हमने बहुत सारे हज़ारों युवाओं को तैयार किया और उसमें से सैकड़ों युवा आज भारतीय फ़ौज का अभिन्न अंग बन चुके हैं। और अभी तक हमने टॉप 50 एआईआर में एनडीए की अगर हम बात करें, पर्टिकुलर नेशनल Defence Academy के एग्ज़ाम की बात करें, सो बेसिकली उसमें टॉप 50 में हमने सेवन रैंक्स अभी तक दी हैं। और अभी रिसेंटली हमारे यहाँ से एक बच्ची है सुप्रिया तिवारी, वो C D S combined defence services में all over India twelfth rank लाई है। एंड यहाँ लखनऊ में बहुत सारे इंस्टीट्यूट हैं एंड अगर हम बात करेंगे Shield Defence Academy की पर्टिकुलर, तो अभी तक सबसे ज़्यादा रिजल्ट्स देने का श्रेय भी हमें जाता है एंड अच्छी खासी रैंक्स भी हम लोगों ने दी हैं। और यहाँ पर बच्चों को प्रॉपरली ट्रेन किया जाता है एंड वो अपने सपनों को साकार कर पाते हैं। भारत देश के कोने-कोने से यहाँ पर बच्चे आकर प्रिपरेशन कर रहे हैं।
कब आपके माइंड में आया, कैस कब आपने सोचा कि मुझे एकेडमी खोलना है?
बिल्कुल मैम, ये एक बहुत अच्छा सवाल है आपके द्वारा। मैम, जब मैं आ, मैंने 2010 में ट्वेल्थ पास आउट किया है और आ, 2010 में ट्वेल्थ पास आउट करने के बाद मैं खुद लखनऊ आ गया था अप्रैल ट्वेंटी अप्रैल twenty six, like twenty six April two thousand twenty, two thousand ten में मैं लखनऊ आया था। और मेरा बचपन से ही ये सपना था कि मुझे फ़ौज में जाना है और मुझे कोई ऐसा नहीं मैंने सोचा था कि फ़ौज में मुझे क्लास वन अधिकारी बनना। हमने हमेशा सैनिक को देखा तो मुझे भी एक सैनिक बनने का आ, सपना था मेरा कि मुझे भी एक सैनिक बनना है, भारतीय फ़ौज का अभिन्न अंग बनना है। सो इसके लिए मैं दिन रात वही सपना देखता था कि मुझे फ़ौज में जाना है, फ़ौज में जाना है। और इसके लिए जब मुझे आ, मैं क्लास टेंथ में आया 2008 में, मुझे सबसे पहले एक भैया थे जो कि एनडीए में रिकमेंड हुए और वो हमारे स्कूल के अलमनाई थे। एंड uh, मैंने सरस्वती विद्या मंदिर इंटर कॉलेज से मैंने पढ़ाई की और वहाँ पर ही मुझे पता चला कि एनडीए जैसा कोई एक एग्ज़ाम होता है जो कि ट्वेल्थ अपीयरिंग से ही आप दे सकते हैं और उसके थ्रू आप क्लास वन अधिकारी बन सकते हैं, army, navy and air force जिसमें भी आप चाहेंगे। सो बेसिकली 2008 में ही मैंने एनडीए का प्लान कर लिया था और जैसे ही और ट्वेल्थ अपीयरिंग में मैंने एनडीए का एग्ज़ाम भी दिया, बट मैंने रिटन एग्ज़ाम उसका क्वालिफाई नहीं कर पाया बिकॉज कोई प्रिपरेशन वगैरह नहीं थी। आफ्टर दैट फिर आ, मैं 2010 में जैसे ही मैंने बोर्ड एग्ज़ाम अपने दे दिए थे, उसके बाद मैं लखनऊ आया और यहाँ पर आके मैंने अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी। लेकिन सच बात यह है कि अगर एनडीए आपको क्वालिफाई करना है तो उसके लिए आपको एलेवेंथ एंड ट्वेल्थ की मैथ्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए, आपकी मैथ्स में कमांड होना बहुत ज़रूरी है।
और मेरा शुरुआत से बैक लाइक बैकड्रॉ रहा है कि ड्रॉबैक रहा है सॉरी कि आ, मेरी मैथ्स बहुत वीक थी। मैं बिल्कुल भी मैथ्स में स्ट्रांग नहीं था और मैंने एनडीए का सपना देख रहा था मैं तो मुझे लगा कि यार एनडीए कर पाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। सो, इसके लिए मुझे भारतीय फ़ौज में जाना था बस वो एक जुनून था एक मैं ये नहीं कहूँगा मेरे अंदर वो जज्बा था। अगर होता तो आज मैं फ़ौज का एक अभिन्न अंग होता लेकिन नहीं बन पाया हूँ। सो, एक जुनून था उस जुनून के चलते मैंने कुछ ओपन रैली भर्तियाँ थी मैंने उनमें से एक भर्ती में मैं गया। वो मेरे जीवन की पहली और आखिरी रैली भर्ती थी बिकॉज़ जब मैंने वहाँ पर देखा कि जिस तरीके से वहाँ पर रैली भर्ती होती है कि एक साथ पाँच पाँच सौ लोगों को एक ग्राउंड में दौड़ाया जाता है तो मेरे बस का बात मुझे नहीं लगा कि मैं ऐसा कर पाऊँगा। तो मुझे लगा कि नहीं यार एनडीए करना चाहिए और क्लास वन अधिकारी बन के हम से, सेवा तो हम कैसे भी कर सकते हैं देश की जब बात आती है देखिए बहुत सारे लोगों का ये सोचना होता है कि हम भारतीय फ़ौज में जाके हम देश की सेवा करेंगे। जैसे कि आज हमारे यहाँ बहुत सारे बच्चे आते हैं तो उनसे मेरा पहला सवाल यही होता है कि आप भारतीय फ़ौज में क्यों जाना चाहते हैं? सो, बच्चों का ये कहना होता है कि सर हम देश की सेवा करना चाहते हैं। तो देखिए देश की सेवा आप भी कर रही हैं मैं भी कर रहा हूँ और हर एक यहाँ का हमारे टाउन का सफ़ाई कर्मी हो कहीं का भी हो हर इंसान देश की सेवा कर रहा है। जो एक न्यूज़पेपर वेंडर होता है जो सुबह सबके घरों में न्यूज़पेपर पहुंचाता है वो भी कहीं ना कहीं देश की सेवा ही कर रहा है। और इवन दे, देश का हर एक नागरिक कहीं ना कहीं हर प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से देश की सेवा करता है। लेकिन जब बात फौज की आ जाए तो ये एक ऐसा क्षेत्र होता है जहाँ पर फिर देश की सेवा से बढ़कर आ जाती है देश की सुरक्षा। तो बेसिकली जो भी फौज का फौज में जाते हैं या फौज का काम होता है देश की सुरक्षा करना तो जब देश की सुरक्षा होगी तो सेवा तो ऑटोमेटिकली हो ही रही है। तो बहुत मतलब लाइक मुझे लगा कि हाँ यार देश की सेवा तो करना है लेकिन उसके पहले फौज में जाकर मुझे देश की सुरक्षा करनी है। और दैट टाइम मैंने एनडीए का एग्ज़ाम दिया लेकिन अनफॉर्चुनेटली मैंने एनडीए का एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं कर पाया। देन फिर मुझे लगा कि यार मैथ्स में कमांड नहीं होगा तो एनडीए का सपना हमेशा के लिए अधूरा रह जाएगा। तो फिर मैंने मैथ्स में कमांड करना स्टार्ट किया, उसमें काफ़ी फोकस किया और धीरे धीरे मैंने देखा कि हाँ मैथ्स में अच्छा परफॉर्म मैं करने लगा था। एंड uh, मैं खुद भी एक मैंने कोचिंग में आकर दाखिला लिया था लेकिन आज वो कोचिंग नहीं है इस uh, हमारे एग्जिस्टेंस में नहीं आती है वो। एंड उसके जो हमारे डायरेक्टर थे वो भी इस दुनिया में अभी नहीं रहे हैं। तो उन्होंने भी कहीं ना कहीं मुझे बहुत प्रेरणा दी कि आपको मैथ्स अच्छा करना पड़ेगा। मेरे मैथ्स के फैकल्टी थे उन्होंने बहुत ज़्यादा मुझे मोटिवेट किया। मेरे दोस्तों ने मुझे बहुत हेल्प की और मैंने धीरे धीरे मैथ्स को काफ़ी हद तक मैंने स्ट्रॉन्ग किया। और फिर मैं मैथ्स का मैथ्स के एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने लगा। तो जो बहुत वैसे स्टूडेंट्स आते थे जैसे जो मेरे टाइप के थे, मुझे लगता था कि हाँ यार जो एक ग्रामीण क्षेत्र से आ रहे हैं बिकॉज़ मैं भी एक ग्रामीण क्षेत्र से ही आया था। तो मुझे लगता था कि यार ये क्लास में पूछने में या उन्हें कहीं ना कहीं हेजिटेशन होता था और आज भी वो होता है सभी बच्चों को। तो फिर मैंने कुछ बच्चे मेरे पास आने लगे कि भैया आपने बहुत मुश्किल से मैथ्स को सीखा है तो प्लीज़ हमें भी थोड़ा बहुत कुछ बताइए। तो मैं धीरे धीरे कुछ बच्चों को इंडिविजुअल उन्हें थोड़ा सा गाइडेंस देने लगा और ये बात मेरे जो हमारे कोचिंग के डायरेक्टर सर थे उन तक पहुँची कि शिवम बहुत बारीकी से बच्चों को मैथ्स के लिए बताता है और बच्चे इससे बड़े खुश रहते हैं। तो उन्होंने मुझसे एक इच्छा ज़ाहिर की कि शिवम बेहतर होगा कि यार तुम देखो तुम्हारा तो एनडीए हो जाएगा, बट जो बच्चे ऐसे आ रहे हैं जो मैथ्स में बहुत ज़्यादा वीक हैं तो उन्हें अगर बेहतर होगा कि तुम उन्हें थोड़ा बहुत गाइड करने लगो। तो मुझे लगा ठीक है, अगर हम किसी की हेल्प कर सकते हैं, जैसे कि मेरे दोस्तों ने मेरी हेल्प की, तो वैसे ही मैं भी बच्चों की हेल्प कर सकता हूँ। तो मैं भी उस समय एनडीए के एग्ज़ाम दे रहा था और उसी टाइम पर मैंने उन्हें बच्चों को गाइड करना स्टार्ट किया। धीरे धीरे पता नहीं चला मुझे वो पॉपुलैरिटी धीरे धीरे बढ़ने लगी, मैं फेमस होने लगा।
तो ये एक बेहतर सीख भी है कि जो बच्चे सोचते हैं मुझे मैथ नहीं आती तो मैं ये नहीं कर पाऊंगा, तो ये आप कहते हैं अगर वो मेहनत करें तो कर सकते हैं।
हाँ बिल्कुल। हाँ, जैसा कि मैम देखिए, हम पहले मैं सुनता था कि लोग शाम को सात बजे पढ़ने बैठ जाते हैं, सुबह उनको सात बज जाता है, उन्हें पता ही नहीं चलता है। तो मुझे लगता था यार ये सब कहने की बातें होती हैं, ऐसा कुछ होता नहीं है। बट बी प्रैक्टिकली जब मैंने खुद में वो चीज़ देखी तब जाके मुझे भरोसा हुआ कि नहीं यार ऐसा होता है, ये कहानियाँ नहीं होती हैं, ये सच बात होती हैं। जी हाँ,
हर इंसान के कोई ना कोई सपने होते हैं, उसे पूरा करने की लगन होती है। आपके क्या सपने रहे?
बिल्कुल। मैम जैसा कि मैंने आपको बताया कि बचपन से ही मेरा एक ही सपना रहा कि मुझे फ़ौज में जाना है, फ़ौज का एक अभिन्न अंग बनना है, मुझे देश की सुरक्षा करना है, मुझे वो यूनिफॉर्म चाहिए थी। तो उस यूनिफॉर्म के लिए मैंने बहुत मेहनत की, बट आज वो रिग्रेट आज भी है, वो दिल में मलाल रहता है कि मैं फ़ौज का अभिन्न अंग नहीं बन पाया। लेकिन ठीक है, मुझे लगता है शायद ईश्वर ने मेरे लिए कुछ और लिख रखा था। मुझे लगता है कि अगर मैं फ़ौज में जाता तो मैं अकेला ही देश की सेवा कर पा रहा होता या देश की सुरक्षा करता, बट आज मेरे द्वारा मैंने बच्चों को एक अच्छा प्लेटफॉर्म दे रखा है इस देश के युवाओं को, और यहाँ से बच्चे अच्छे से प्रिपरेशन कर पा रहे हैं और भारतीय फ़ौज का अभिन्न अंग बन पा रहे हैं। तो मुझे लगता है कि अगर मैं खुद जाता तो उतना बेहतर नहीं होता कि जितना अच्छा मैं आज कर पा रहा हूँ। जी हाँ।
आप कम उम्र में ही इस मुकाम पर हैं, तो इस मुकाम पर पहुंचने के लिए किन-किन चुनौतियों का सामना करना पड़ा आपको?
जी हाँ। मैम देखिए, बहुत सारी चुनौतियाँ आई, क्योंकि देखिए ये कहीं ना कहीं देश सेवा के साथ ही साथ या दूसरों के सपने, जब आप अपने सपनों को छोड़कर या दूसरों के सपनों में आप अपना खुद का सपना देखने लगते हैं तो चुनौतियाँ तो ज़ाहिर है कि आती ही आती हैं। जब मैंने खुद देखा कि मैं खुद फ़ौज का अभिन्न अंग नहीं बन पाया तो मुझे लगा कि मुझे खुद भी बच्चों को मैंने धीरे धीरे जब ट्रेन करना स्टार्ट किया तो लोगों ने आके मुझसे रिक्वेस्ट भी की कि सर प्लीज़ एक आप अच्छा प्लेटफॉर्म तैयार कीजिए, आप अच्छे से चीज़ों को कर पा रहे हैं। और मेरा मैनेजमेंट एंड ऑर्गेनाइजिंग एबिलिटी मुझमें कहीं थोड़ी बहुत थी, मुझे ऐसा लगता है, तभी मैं आज इस ये काम कर पा रहा हूँ। तो देन दैट टाइम बहुत सारी चुनौतियाँ आई मैम कि बच्चे नो पहले लाइक बच्चे जो आपको पर्सनली जान रहे हैं वो तो आप पर बिलीव करते हैं, वो तो ट्रस्ट कर सकते हैं। अदरवाइज़ ये एक, ये भी कहीं ना कहीं हमारे उसमें ये business इंडस्ट्री बन चुकी है। अभी देखिए कहीं ना कहीं कोचिंग वगैरह जो है वो पूरा कॉरपोरेट सिस्टम है। अब वो पहले वाली शिक्षा नहीं रही है, ना ही तो वैसे वो गुरु है, ना ही वैसे वो शिष्य रह गए हैं। अभी शिक्षा प्रणाली बिल्कुल बदल चुकी है। तो अभी क्या होता है कि कोचिंग्स का ये जो दौर है ये ये बहुत कॉम्पिटिटिव भरा है, बहुत ज़्यादा कंपटीशन होता है। तो कंपटीशन में आपको बहुत सारी चीज़ों को लाइक अपनी आवाज़ लोगों तक पहुंचाने के लिए, अपना रिजल्ट पहुंचाने के लिए आपको कहीं ना कहीं फंड्स की नीड होती है, आपको प्रचार प्रसार करना होता है। अदरवाइज जब लोग आपके बारे में जानेंगे नहीं तो वो फिर आपको पहचानेंगे कैसे? तो लोगों तक अपने आप को पहुंचाना कहीं ना कहीं एक चुनौती रही। और जब आपने सबसे बड़ी चुनौती ये भी रही कि जब आप किसी बच्चे का भविष्य अपने हाथ में ले लेते हैं, क्योंकि आज जैसे हमारे यहाँ बहुत सारे हज़ारों बच्चे हमारे पास आए और उनमें से कई बच्चे रिकमेंड होके गए, तो बहुत सारे बच्चों के सपने साकार भी और बहुत सारे बच्चों के सपने साकार नहीं हो पाए। तो देखिए एक ये यूनिवर्सल ट्रुथ है ये कि ये कोई छुपा हुई छुपी हुई चीज़ नहीं है कि जो भी बच्चा शील्ड में आके पढ़ेगा वो रिकमेंड ही होके जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। लेकिन हाँ, हम बच्चों को इतना सिखा देते हैं, जैसे कि मैं आज मैं मानता हूँ कि आज मैं जिस स्कूल से मैंने पढ़ाई की है, अगर उस स्कूल से जो भी इंसान पढ़ता है वो लाइफ में अपने कुछ ना कुछ अच्छा ही करेगा। और मैं कोई बहुत स्टूडियस स्टूडेंट नहीं रहा हूँ, बहुत एवरेज भी नहीं रहा हूँ, इवन बिलो एवरेज स्टूडेंट था। उसके बावजूद भी मैं आज कई बच्चों को मैंने इस मुकाम पर पहुँचाया है जिनकी वजह से आज मैं खुद यहाँ पहुँच पाया हूँ। तो जब मैंने देखा कि यार मेरा सपना नहीं पूरा हो पा रहा है और बच्चे मुझसे कुछ और एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो मैंने फिर सोचा कि मैंने फिर उन बच्चों के सपनों को अपना सपना मानना शुरू किया। और आज भी मैं वही चीज़ देखता हूँ उनमें कि हाँ भाई इस बच्चे का सपना पूरा होगा तो मेरा सपना ज़रूर पूरा हो जाएगा। तो यही सारी चुनौतियाँ रहीं कि बहुत सारी ऐसी भी आई कि बहुत सारे बच्चे आपके बारे में नेगेटिव कमेंट्स भी कई बार करते हैं, कुछ कंपटीशन वाले जो होते हैं वो उनके कहीं ना कहीं उनसे भी आपको थोड़ा बहुत कंपटीशन करके उनको बीट करना होता है, देन अपने आप को प्रूव करना होता है। तो यही सब चुनौतियाँ थी मैम।
हर किसी का कोई ना कोई प्रेरणा स्रोत होता है, आपका कौन है?
जी हाँ। मैम देखिए, सबसे पहले तो मेरे जो प्रेरणा स्रोत रहे मेरे दादाजी हैं, स्वर्गीय श्री भारत प्रसाद शुक्ला जी। उनसे मैं हमेशा प्रेरणा मुझे मिलती रही और आज भी मिल रही है। वो इस दुनिया में ज़रूर नहीं है लेकिन वो हर वक्त मेरे साथ रहते हैं और मुझे कोई भी डिसीजन लेना होता है तो मैं उनसे मन ही मन उनसे एक बार ज़रूर पूछता हूँ कि मुझे इस जगह पे क्या करना चाहिए। और दूसरा, जब मुझे फ़ौज का बिल्कुल इल्म नहीं था तो मैंने जब फ़ौज के बारे में जानना चाहा तो एक प्रेरणा उस वहाँ से भी मुझे मिली, परमवीर वीर चक्र विजेता शहीद कैप्टन मनोज पांडे सर, उनसे मुझे बहुत प्रेरणा मिलती है। और दूसरे सबसे बड़े मेरे मा, माता और पिता, मेरी माता जी से मुझे बहुत प्रेरणा मिलती है और मैं आज मुझे कुछ भी करना होता है तो मैं एक बार उनसे सलाह ज़रूर लेता हूँ और वो मेरी सबसे बड़ी सलाहकार के तौर पे हैं आज मेरी माता जी। जी हाँ।
सेना में जाने के लिए आपके संस्थान द्वारा तैयारियाँ कराई जाती हैं, किस प्रकार से तैयारियाँ कराई जाती हैं?
मैम देखिए, जब मैंने 2015 में मैंने एकेडमी रन करने का सोचा तो दैट टाइम एक मेरे बहुत आज वो भी कहीं ना कहीं मेरे एक प्रेरणा स्रोत ही ही हैं और मैं उन्हें भी अपना प्रेरणा स्रोत मानता हूँ स्रोत मानता हूँ, जो कि कर्नल विजय तोमर सर हैं। उनसे मेरी मुलाकात 2014 में हुई थी एंड 2014 में जब मैं उनसे मिला तो उन्होंने जब मुझे देखा, समझा, तो उन्हें लगा कि इस बच्चे को मैथ्स बहुत अच्छी आती है और ये काफ़ी अच्छा काम कर सकता है। तो उन्होंने मुझसे कहा कि शिवम सर देखिए, आप एनडीए में जाना चाहते, तब उस समय एनडीए की मेरी एज नहीं रह गई थी, तो उन्होंने बोला कि आप फौज में जाना चाहते, आपने एनडीए का एग्ज़ाम दिया, आप सीडीएस में आपने एग्ज़ाम दिया, बट आपने फाइनली आपको सफलता नहीं मिली, तो मुझे तो लगता है कि ईश्वर ने आपके लिए कुछ और लिख रखा है और बेहतर होगा कि आप बच्चों को गाइड कीजिए, उनको ट्रेन कीजिए। तो मैंने उनसे पूछा सर इसके लिए मुझे क्या करना चाहिए, तो उन्होंने मुझसे बात कही कि आप देखिए अभी तक अगर आप देखें कि आपने खुद भी कोचिंग की तो आपको क्या लगा, आप क्यों रिकमेंड नहीं हो पाए, कहाँ कहाँ कमियाँ आई, आप उन कमियों को फुलफिल कीजिए। तो ये एकेडमी जब मैंने स्टार्ट की तो मैंने बहुत सारी चीज़ें देखी कि जब मैं आया था तो मैंने सोचा कि जब मैं जिस एकेडमी में जा रहा हूँ वहाँ पर रोज़ सुबह मुझे जगाया जाएगा, फिर मुझे ग्राउंड में लेके जाया जाएगा एंड उसके बाद फिर हम क्लासेस आएंगे, हमें मोटिवेशनल स्पीचेस मिलेंगी, बहुत सारी चीज़ें मैंने सोच के आया था और एक फ़ौज का पूरा एनवायरनमेंट मिलेगा, बट ऐसा मुझे देखने को नहीं मिला। और इवन जिन कोचिंग्स के बारे में दैट टाइम मैं जानता था, मुझे लगा कि यार किसी भी संस्था में ये चीज़ें नहीं मिलती हैं। वैसे तो कोई भी संस्था कभी परिपूर्ण नहीं होती, ऐसा मेरे स्वामी विवेकानंद जी ने कहा और वो बिल्कुल सही है। तो लेकिन मैंने फिर भी अपना भरसक प्रयास किया कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को मैं बच्चों को प्लेटफॉर्म में दे पाऊँगा और ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें उन्हें जो रिक्वायरमेंट्स हैं उन्हें मैं फुलफ़िल कर पाऊँगा। सो आज बच्चों को हम यहाँ पर जब आते हैं तो उन्हें मॉर्निंग में उन्हें जगाना, उसके बाद उन्हें सुबह ग्राउंड लेके जाना और जो फिर उन्हें एक घंटे कम से कम मिनिमम वन आवर हम लोग फिजिकल ट्रेनिंग देते हैं। और फिजिकल ट्रेनिंग में यहाँ पर वो भी नेशनल एथलीट हैं, ट्रेंड फिजिकल ट्रेनर हैं जो उन्हें फिजिकल ट्रेनिंग देते हैं। आफ्टर दैट वो बच्चे क्लासेस आते हैं और क्लास आने के बाद फिर आ, उनकी क्लासेस यहाँ पर कंडक्ट की जाती हैं और वो भी ऐसी फैकल्टीज़ के द्वारा कंडक्ट की जाती है जो वेल ट्रेंड फैकल्टीज़ हैं, हाईली क्वालिफाइड हैं एंड लाइक नॉलेजेबल फैकल्टीज़ होती हैं जिनके थ्रू हम यहाँ पर क्लासेस कंडक्ट कराते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर एक्स एनडीए जैसे लोग भी यहाँ पर काम कर रहे हैं जो एनडीए में पहले रह के दोबारा वो किसी वजह से वहाँ से वापस आए, वो भी यहाँ पर बच्चों को ट्रेन कर रहे हैं। साथ ही साथ यहाँ पर फौज से रिटायर्ड जो अधिकारी हैं, जो एसएसबी बोर्ड में जो रिटायर्ड सर्विंग रह चुके हैं ऑफिसर्स, वो ऑफिसर्स यहाँ पर आज बच्चों को ट्रेन कर रहे हैं। एंड हम एक वो हाईली एटमॉस्फेयर बच्चों को प्रोवाइड कर पा रहे हैं जो फौज की तैयारी के लिए रिक्वायरमेंट होती है, तो वो सभी सारी चीज़ें हम बच्चों को दे पा रहे हैं। जी
प्राइम टीवी के माध्यम से हमारे दर्शकों को क्या कहना चाहेंगे?
आ, मैं आप सभी सबसे पहले तो मैं प्राइम टीवी का बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा कि आज मुझे मुझे उन्होंने इस मंच पे बुलाया और मेरे आ, मुझे जो पर्सनल अपने जो विचार हैं जो उसको साझा करने का मौका मिल पाया।
और मैं सभी से यही कहना चाहूँगा कि आप बहुत सारे लोगों में एक मिथ होता है कि भारतीय फ़ौज का मतलब हुआ कि हाँ बच्चों को जाके सीधे लड़ाई लड़नी होती है या उन्हें बॉर्डर में जाना होता है। तो उसकी वजह से आज भी बहुत सारे माँ बाप हैं, बहुत सारे लोग हैं, जो बहुत सारे परिवार हैं जो अपने बच्चों को भारतीय फ़ौज में नहीं भेजना चाहते हैं। एंड बहुत सारी लाइक बच्चियों को तो कतई नहीं, लेकिन आज धीरे-धीरे चीज़ें खैर बदल रही हैं। अब बच्चियां भी, बेटियां भी भारतीय फ़ौज का अभिन्न अंग बनने लगी हैं और कहीं ना कहीं बहुत सारे परिवार इन चीज़ों को देख पा रहे हैं कि नहीं, अगर हम स्वयं देश की सुरक्षा नहीं करेंगे तो हमारी सुरक्षा कौन करेगा। तो मैं आप सबसे बस यही कहना चाहूँगा कि कृपया करके आप सभी लोग, आप में से ज़्यादातर लोग अगर भारतीय फ़ौज में अपने बच्चों को भेजेंगे तो उससे हमारी भारतीय सेना मजबूत होगी और हम अपने अंदरूनी और बाहरी सीमाओं को हम अच्छे से सुरक्षित रख पाएंगे। यही मैं कहना चाहूँगा।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद।
तो ये थे Shield Defence Academy के संस्थापक डॉक्टर शिवम शुक्ला, जिनके बारे में आपने जाना। आगे फिर होगी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए देखते रहिए Prime TV.
कुछ भाव पुष्प।